नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका मेरी चैनल लोकेंद्रई इतिरे मिली दोस्तों आशा करता हूं वक्षू की संपन और सम्रद दोंगे उसके साथ खुश रहना बहुत जरूरी है जो लोग खुश रहते हैं उनके पास किसी भी चीज़ की कभी कोई कमी नहीं दोस्तों आ आपको बहुत ही सचों टोपाए देने वाला हूं जिन लोगों के पास या तो धनकी कमी है या फिर पैसे आते ही नहीं है और कुछ लोगों के पास पैसे आते हैं लेकिन ओप्रिकते नहीं है फिजूल खर्च हो जाते हैं, तो ऐसे लोगों के लिए धन आये भी और घर में पिके भी, उसके लिए मैं इस वीडियो में आपको एक बहुती सिंपल और सरल उपाएं बताने जा रहा हुँ इस से पहले दोस्तों मेरा आपसे निवेदन है, गर मेरी चैनल की मुराकाद अप पहली बार ले रहे हैं, या फिर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, तो चैनल को सब्सक्राइब अबस्च कर ले, देल आइकन दवाएं, वीडियो अच्छी लगती है, तो लाइक और दोस्तों में से रवस्च करें, चलिए दोस्तों, आपको क्या करना है, दोस्तों सोंब सोंबार, चंद्र को समर्पित दिन माना जाता है, और चंद्र जिसके भी खुश हो जाए, या चंद्र की क्रपा जिसके भी बरस्ती है, माता लक्षमी उसके घर में हमेशा हमेशा के लिए अपना निवासिस्दान बना लेती है, तो सोंबार के दिन चंद्र को खुश करने के लिए, आपको सोंबार की रात को एक लोटा या ग्लास में आप जहाँ सोते हैं, वहाँ पानी भरके रखें, जहां भी आप बेड़ पे सो रहें, तो आप अपने माते की तरफ शिरहाने जिसको बोलते हैं, वहाँ एक लोटा या एक ग्लास में पानी भरके रख लें, और उस पानी को धक्के रखें, और आप सो जाएं, सुबे उठते ही, आप उस पानी को कहीं भी दूर फेक दें, उत्तर दिशा में, कहीं भी मतलब खुले आस्मान के नीचे, घर से बाहर, या फिर चत्त पे जाके आप उत्तर दिशा में पानी को फेक दें, दोस्तों चंद्र का पानी के साथ बहुती गहरा सम्मंध होता है, ये क्रिया आपके चंद्र को खुश करेगी, जिससे आपके घर में पैसे की आवक बढ़ने लग जाएगी, और धीरे धीरे आपके घर में पैसे आने भी लग जाएगे, और टिकने भी लग जाएगे, दूसरा आप अपने पूजा इस्थाम में स्री यंत्र इस्थापित कर दें आपको स्री यंत्र लेना है और अपने पूजा इस्थाम में उसको रखना है रोज उसकी पूजा करने हैं स्री यंत्र दोस्तों इस तरह से होता है इसमें कोडी भी है गोमती चक्र भी है रुद्राच भी है श्रीयंत्र मतलब माता साचात माता लक्षमी का रूम आप इसको अपने घर में धन इसमें पूजा इस्तान में रखेंगे मतलब माता लक्षमी को वहाँ आना ही पड़ेगा और जिस घर में माता लक्षमी की क्रपा होती है उस घर में पैसे की कभी कमी नहीं होती है तो दोस्तों आप एक तो पानी वाला उपाय कर लें दूसरा ये स्रीयंत्र आप मगा के रखें जो आपको अन्नोन वर्ड वाई बीना चैनल पे आपको फोन नम्मर मिलेगा उस नम्मर पे आप कोल करें और आपको श्रीयंत्र मिल जाएगा करते रहें इस क्रिया को करने या समझने में अगर आपको कहीं कोई असुवेदा हो तो कमेंट बोक्स में लेकर पूछे आवस्च नमस्कार दोस्तों